क्वेश्चन नंबर वन, राजस्थान का प्रसिद्ध पुष्कर मेला किस माह में लगता है? क्वेश्चन पूछा गया आरएएस प्री एग्जाम 2003 में। क्वेश्चन के ऑप्शन है अक्टूबर माह में, नवंबर में, फरवरी में या फिर मार्च में। हेलो एवरीवन, टॉपिक है mele aur tyohar और इस टॉपिक को समझने के लिए सबसे पहले आपको कुछ बेसिक बातें पता होनी चाहिए, तभी जाकर के आपके कंसेप्ट जो हैं वो अच्छे से क्लियर हो पाएंगे। तो फर्स्ट बेसिक बात यह है कि जो हमारे हिंदू त्यौहार है वो विक्रमी कैलेंडर पर आधारित है और ये जो विक्रमी कैलेंडर है इसमें बारह महीने होते हैं। बारह महीनों के नाम जो हैं आपको एज it is याद होने चाहिए। तो बारह महीने हैं चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फाल्गुन। दूसरी बेसिक बात यह है कि जिस तरीके से जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ये महीने होते हैं, इनमें सात दिन का एक सप्ताह होता है और चार से पाँच सप्ताह मिलकर के एक महीना बनता है। उसी तरीके से विक्रमी कैलेंडर में जो महीने हैं, मतलब चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, ये जो महीने हैं ये दो भागों में बटे होते हैं। पूरा महीना जो है वो दो पक्षों में बटा होता है। महीने का शुरुआती पक्ष जो होता है उसको बोलते हैं कृष्ण पक्ष और दूसरा पक्ष जो होता है उसको बोलते हैं शुक्ल पक्ष। ओके, तो ये क्वेश्चन आ जाएगा, पूछ लिया जाएगा कि जो विक्रमी कैलेंडर में जो महीने हैं उनका शुरुआत जो है वो कौन से पक्ष के साथ में होता है। तो पहला पक्ष होता है कृष्ण पक्ष। अब महीना जो है वो पंद्रह पंद्रह दिन के दो पखवाड़ों में बटा होता है। तो पहले पक्ष का जो पंद्रहवें दिन होता है उसको बोलते हैं अमावस्या और दूसरे पक्ष का जो पंद्रहवें दिन होता है उसको बोलते हैं पूर्णिमा। मतलब महीने का अंत होता है पूर्णिमा वाले दिन के साथ में। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट हमने discuss कर लिए जो आपको ध्यान में रखने हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो हिंदी, हिंदी महीनों के अकॉर्डिंग अगर हम देखें, मतलब चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो नववर्ष जो है वो एक जनवरी को शुरुआत नहीं होती है। नववर्ष की शुरुआत होती है इन बारह महीनों में। पहला महीना है चैत्र का महीना और चैत्र महीने के जब पंद्रह दिन गुजर जाते हैं, मतलब चैत्र महीने का जब कृष्ण पक्ष गुजर जाता है और जब इसका शुक्ल पक्ष स्टार्ट होता है तो शुक्ल पक्ष की जो फर्स्ट डे होता है, प्रतिपदा जो होती है, उस दिन नववर्ष की शुरुआत होती है हिंदू धर्म में। तो आपको ध्यान में रखना है चैत्र शुक्ल प्रतिपदा को नववर्ष की शुरुआत होती है। और ये जो चैत्र महीना है वो कब आता है? अगर हम जनवरी फरवरी से कंपैरिजन करें तो मार्च अप्रैल जब अपना चल रहा होता है ना, उस समय जो है वो चैत्र महीना आता है। आपने चैत्रीय नवरात्रि सुने होंगे, तो चैत्रीय नवरात्रि की जिस दिन शुरुआत होती है उसी दिन नवी नई साल जो है वो मनाई जाती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन इसी तरीके से पूछ लिया गया है कि राजस्थान का प्रसिद्ध पुष्कर मेला किस माह में लगता है। मतलब आपको पता होना चाहिए कि पहले तो आपको पता होना चाहिए कि पुष्कर मई, पुष्कर मेला जो है वो हिंदी महीनों के अकॉर्डिंग कौन से महीने में लगता है और जिस महीने में लगता है वो अगर हम ईसवी कैलेंडर के महीनों से उसका कंपैरिजन करें तो उस समय कौन सा महीना चल रहा होता है।
तो पहली बेसिक बात तो ये है कि जो पुष्कर का मेला है वो लगता है कार्तिक पूर्णिमा को। कार्तिक की शुक्ल पक्ष की जो एकादशी है उससे इसकी शुरुआत होती है पुष्कर मेले की और कार्तिक पूर्णिमा तक ये मेला चलता है, पाँच दिन तक ये मेला चलता है। और जब कार्तिक महीना चल रहा होता है उस समय, मतलब उस समय जो है वो हमारे, अगर हम ईस्वी कैलेंडर में बात करें तो महीना चल रहा होता है अक्टूबर और नवंबर। तो अभी हमने देखा कि महीने का अंतिम दिन जो होता है वो होती है पूर्णिमा। तो पुष्कर मेला किस दिन लगता है? जब कार्तिक महीना जिस दिन खत्म होता है, जिसको सत्यनारायण पूर्णिमा के नाम से भी जानते हैं कार्तिक पूर्णिमा को। ये बेसिक बात हो गई। अब जिस दिन कार्तिक पूर्णिमा होती है, मतलब महीने का लास्ट डे, तो हमने देखा कि कार्तिक महीना जो है जब अक्टूबर और नवंबर महीना चल रहा होता है तब कार्तिक महीना आता है। तो लास्ट डे है मतलब नवंबर, तो कार्तिक पूर्णिमा आएगी नवंबर में। तो नवंबर महीने में जो है वो पुष्कर मेला लगता है। इस तरीके से आपको बेसिक बातें अगर आपके क्लियर होंगी तभी जाकर के आप ये सारी चीजें रिलेट कर पाओगे। तो बेसिक कंसेप्ट क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब यहाँ पर हमारे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है पुष्कर मेला को लेकर के ही फिर से कुछ अलग चेंज करके इसी क्वेश्चन को फिर से पूछ लिया गया है। इसके अलावा कपिल मुनि का मेला, राजस्थान में कपिल मुनि का मेला जो है कब भरता है, ये सारे क्वेश्चन जो है हम यहीं पर डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि कपिल मुनि का मेला जो है वो भी कब लगता है, कार्तिक पूर्णिमा को ही लगता है। तो सारे के सारे बेसिक फैक्ट जो है वो इसी से रिलेटेड है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो है कि पुष्कर मेला किस तिथि को संपन्न होता है। तो अभी हमने डिस्कस कर लिया कि कार्तिक पूर्णिमा जो है उसको पुष्कर मेला संपन्न होता है। कपिल मुनि का, कपिल मुनि का जो मेला है वो लगता है बीकानेर में जो कोलायत जगह है वहां पर। ऐसा बोलते हैं कि ये जो कपिल मुनि जो है इन्होंने सांख्य दर्शन दिया था और यहाँ पर कोलायत में जो है कार्तिक पूर्णिमा को उनका मेला लगता है कोलायत में। और यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि कब भरता है, तो कार्तिक पूर्णिमा को भरता है। तो आपको देखो एक बात समझ में आ गई होगी कि क्वेश्चन जो है, फैक्ट जो है, उनको किसी ना किसी तरीके से रिलेट करके, कुछ चेंज करके, कभी कॉन्सेप्ट को सॉरी ऑप्शन को क्वेश्चन बना करके, कभी क्वेश्चन को ऑप्शन बना करके क्वेश्चन जो है वो बार बार रिपीट किए जाते हैं। तो ये जो हमारे क्वेश्चन है वो पी वाई क्यू है, मतलब राजस्थान के किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उन सभी को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। ये हमारी सीरीज है, पहले भी हमने कुछ सीरीज में जो क्वेश्चंस है वो अपलोड किए हैं, तो आप जाकर के उनको देख सकते हो। इससे आपके मेले और त्यौहार जो टॉपिक है वो कंप्लीट आपके कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। तो ये बात हमने डिस्कस कर ली कि कार्तिक पूर्णिमा को दो मेले हमने डिस्कस कर लिए। एक देख लिया कि बीकानेर में जो कोलायत जगह है वहां पर कपिल मुनि का मेला लगता है, और दूसरा हमने देख लिया कि अजमेर में जो पुष्कर जगह है वहां पर पुष्कर मेला लगता है। अब ये जो पुष्कर है इसको कुछ स्पेशल नामों से बोला जाता है। पुष्कर को तीर्थराज बोला जाता है, कोकण तीर्थ बोला जाता है, तीर्थों का मामा बोला जाता है। यहाँ पर जो पुष्कर झील है इसके चारों तरफ बावन घाट बने हुए हैं। साथ ही साथ अगर हम देखें तो इसके अलावा, इन दो मेलों के अलावा कार्तिक पूर्णिमा को दो इंपॉर्टेंट मेले और लगते हैं। एक लगता है झालरा पाटन में चंद्रभागा मेला, ओके, और ये जो चंद्रभागा मेला है इसको हाड़ौती का, हाड़ौती कौन से भाग को बोला जाता है राजस्थान के? तो कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ जो वाला भाग है जो मध्य प्रदेश से जो टच होता है उसको बोला जाता है हाड़ौती भाग। तो हाड़ौती का एक तरीके से कलरफुल फेस्टिवल, हाड़ौती जो क्षेत्र है उसका सुरंगा मेला जो है इसको बोला जाता है चंद्रभागा मेला को। और ये जो मेला है इसमें मालवी नस्ल के जो पशु हैं उनकी खरीद फरोख्त होती है, तो इसको पशु मेला के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट मेला और लगता है और वो मेला लगता है रामेश्वरम में। ये रामेश्वरम कहाँ है? तो रामेश्वरम जो है वो सवाई माधोपुर में है और यहाँ पर इस जगह पर जो है वो तीन नदियां आकर के मिलती हैं, मतलब त्रिवेणी संगम हो रहा है तीन नदियों का। और कौन-कौन सी नदियां? चंबल नदी, चंबल की सहायक नदी है बनास नदी और एक नदी है यहाँ पर सीप नदी। तो इन ये तीनों नदियां मिलकर के यहाँ पर आकर के मिलती हैं और वहीं पर जो है वो कार्तिक पूर्णिमा को मेला लगता है रामेश्वर सवाई माधोपुर में। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट बातें जो हैं, ये चारों मेले जो हैं वो हमने discuss कर लिए हैं जो आपको ध्यान में होने चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा, इससे रिलेटेड जो भी बेसिक फैक्ट हैं वो सब कुछ हमने क्लियर कर लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करवा चौथ कब मनाई जाती है? क्वेश्चन पूछा गया RPSC थर्ड ग्रेड एग्जाम 2004 में। ऑप्शन है कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को, कार्तिक शुक्ल चतुर्थी को, श्रावण शुक्ल चतुर्थी को, भाद्रपद कृष्ण चतुर्थी को। तो सबसे पहले तो देखो, आपको मान लो कुछ ध्यान नहीं है, आपको ये बात ध्यान में है कि चौथ, चौथ मतलब चतुर्थी, तो ये तो बेसिक क्लियर हो गया कि चौथ का व्रत है मतलब चतुर्थी को ये व्रत मनाया जाता है। और देखो एक बेसिक बात आपको ध्यान में रखनी है कि शुक्ल चतुर्थी का जो व्रत है, शुक्ल चतुर्थी का जो चांद है वो नहीं देखा जाता है। ओके, ऐसा बोलते हैं कि अगर शुक्ल चतुर्थी का किसी भी महीने की शुक्ल की चतुर्थी जो है अगर उसका चांद देख लिया जाए तो कलंक लग जाता है, चोरी का आरोप लग जाता है। इसलिए शुक्ल का चांद तो देखेंगे ही नहीं। और करवा चौथ जो है इसमें तो चांद देख करके व्रत ओपन किया जाता है, तो शुक्ल जहां जहां है वहां तो आप बिल्कुल काट सकते हो। ओके, दूसरा यहाँ पर अगर हम देखें तो करवा चौथ का व्रत जो है वो कब मनाया जाता है? अब आपको ये तो पता होना चाहिए कि कार्तिक महीने में मनाया जाता है। तो कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को जो है ये व्रत, ये त्यौहार जो है, ये व्रत जो है वो मनाया जाता है। और इसमें औरतें जो हैं वो अपने पति की लंबी उम्र की कामना के लिए व्रत करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल झूलनी एकादशी मनाई जाती है। जल झूलनी, इसको देव झूलनी एकादशी के नाम से भी जानते हैं। और क्वेश्चन पूछा गया 2011 में जो सेकंड ग्रेड का एग्जाम हुआ उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन है कार्तिक शुक्ल एकादशी को, चैत्र कृष्ण एकादशी को, माघ कृष्ण एकादशी को, भाद्रपद शुक्ल एकादशी को। देखो आप एक बात ध्यान में रखिए कि कृष्ण जन्माष्टमी कब आती है, तो भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की जो हमारी भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की जो अष्टमी आती है उसको आती है कृष्ण जन्माष्टमी। तो एक तरीके से बच्चा जब होता है और उसका फिर कुआ पूजन किया जाता है। ओके, इसी तरीके से हमारे भगवान जो है उन्होंने जन्म लिया और फिर उनका कुआ पूजन जो किया जाता है उसी को बोला जाता है जल झूलनी एकादशी। मतलब भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को कृष्ण जी ने जन्म लिया और फिर भाद्रपद शुक्ल पक्ष की जो एकादशी आएगी उसको जो है जल झूलनी देव झूलनी एकादशी मनाई जाती है, भाद्रपद शुक्ल एकादशी को। अब इसमें क्या होता है कि भगवान की जो मूर्ति होती है उनको लकड़ी से बने हुए छोटे-छोटे मंदिर जैसी व्यवस्था होती है उसमें बिठाया जाता है और जो जलाशय जो होते हैं जैसे तालाब, झील, इनके किनारे ले जा करके जो है उनको ले जाया जाता है। मतलब तो एक तरीके से जो है वो भगवान जी के कुआं पूजन के रूप में इसको हम जानते हैं। और जिन छोटे-छोटे हमने देखा ना कि लकड़ी के छोटे-छोटे जो है मंदिर जैसी व्यवस्था की जाती है जिन बिठा करके ले जाया जाता है उनको बोला जाता है बेवाण। तो देखो राजस्थान में जब भी कोई एग्जाम होता है तो इस तरीके की स्पेसिफिक टर्म को लेकर के क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। आपको ऑप्शन दे देंगे कि बेवाण, मतलब आपको क्वेश्चन दे देंगे कि बेवाण क्या है, पूछ लेंगे कि आदिवासियों द्वारा उड़ी जाने वाला एक वस्त्र वस्त्र या फिर दूसरा ऑप्शन दे देंगे कि एक फसल की किस्म, या फिर आपको दे देंगे कि किसी जगह का नाम, या फिर आपको दे देंगे कि लकड़ी से बने हुए मंदिर जैसी व्यवस्था जिसमें भगवानों को बिठा करके जल विहार के लिए ले जाया जाता है। तो इसका आंसर आ जाएगा ये, जिसमें लकड़ी की मंदिर जैसी व्यवस्था जिसमें भगवानों को बिठा करके जल विहार के लिए ले जाया जाता है। तो ये बेसिक बात हमने discuss कर ली जल झूलनी एकादशी को लेकर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो अभी हमने discuss किया कि करवा चौथ कब मनाई जाती है। अब देखो इसी क्वेश्चन को अलग तरीके से पूछा गया है। यहाँ पर तो डायरेक्टली पूछ लिया कि करवा चौथ कब मनाई जाती है। अब यहाँ पर सुहागन औरतें अपने पति के स्वास्थ्य, दीर्घायु और मंगल कामना हेतु कौन सा व्रत करती है, जेल प्रहरी परीक्षा 2017 में। तो इससे आपको एक बात पता चल रही होगी कि बहुत सारे जो बेसिक बेसिक जो चीजें हैं उनको किस तरीके से घुमा फिरा के क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। तो यहाँ पर जो है करवा चौथ इसका आंसर आ जाएगा। अब देखो करवा चौथ के बारे में अभी हमने देखा था कि कार्तिक जो महीना आता है उसकी कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को करवा चौथ मनाई जाती है और उसके कुछ दिन बाद में ही कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी को जो है अहोई अष्टमी मनाई जाती है। इसमें जो है महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं और यहाँ पर महिलाएं जो है वो अपने बच्चों की लंबी उम्र की कामना करती हैं। सातुड़ी तीज के बारे में आपको पता ही होगा कि सातुड़ी तीज कब मनाई जाती है। तो सातुड़ी तीज जो है वो भाद्रपद की भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की तृतीया को मनाई जाती है। और ये जो सातुड़ी तीज है इस दिन सातु बना करके खाया जाता है, इसलिए इसको सातुड़ी तीज बोला जाता है। इसको बड़ी तीज भी बोलते हैं, इसको बूढ़ी तीज भी बोलते हैं, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। साथ ही साथ में इसको कजली तीज भी बोलते हैं। तो किसी भी तरीके से ऑप्शन में क्वेश्चन देकर के पूछ लिया जाए, ये सारे ऑप्शन देकर के पूछ लिया जाए, आपको क्लियर होना चाहिए। और आपका क्वेश्चन ये है कि आप बता दोगे कि तिल चौथ जो है वो कब मनाई जाती है, आप comment बॉक्स में बताओगे इसका आंसर। ओके, तिल चौथ, चौथ मतलब व्रत है और व्रत है तो शुक्ल पक्ष का चतुर्थी तो नहीं आएगी, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और कृष्ण पक्ष की आएगी। अब कौन से महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी है आप comment बॉक्स में बता दो। अब देखो हमने बात की कि चतुर्थी जो है वो शुक्ल पक्ष की जो है उस दिन कोई त्यौहार नहीं होता है, लेकिन एक गणेश जी का जो जन्मदिन होता है वो भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को होता है। ये एक अपवाद है, ये आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपावली कब मनाई जाती है? तो देखो नेक्स्ट, इसके बाद में क्वेश्चन है कि गोवर्धन कब मनाया जाता है। तो इन दोनों क्वेश्चन को हम एक साथ discuss करेंगे क्योंकि दीपावली का जो त्यौहार होता है इसको बोला जाता है पंच उत्सव। पांच दिन का ये त्यौहार होता है और त्यौहार की शुरुआत हो जाती है। ये तो बात आप सभी को पता होगा कि कार्तिक की जो अमावस्या होती है उस दिन दीपावली मनाई जाती है। तो दीपावली से जब मेन दीपावली जिस दिन होती है उसके दो दिन पहले से त्यौहार शुरू हो जाते हैं, दो दिन बाद तक त्यौहार चलते हैं। मतलब कार्तिक अमावस्या, कार्तिक अमावस्या मतलब पहले पक्ष का पंद्रहवें दिन, पहले पक्ष का कार्तिक महीना है और कार्तिक महीने में पहला पक्ष जो है वो कृष्ण पक्ष है और इसका जो पंद्रहवां दिन है वो अमावस्या है। तो कार्तिक अमावस्या को क्या मना ली हमने? दिवाली मना ली। तो इसके दो दिन पहले से त्यौहार शुरू हो गए, मतलब कार्तिक के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी से, तेरस से जो है वो त्यौहार शुरू हो गए और उस दिन त्यौहार होता है धनतेरस। ठीक है, जो धनतेरस होता है इस दिन बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है क्योंकि ऐसा बोला जाता है कि जब समुद्र मंथन हो रहा था तो धन्वंतरी जो है वो हाथ में कलश लेकर के निकले थे और इसीलिए इस दिन जो है वो बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। तो बर्तन खरीदने खरीदे जाने चाहिए धनतेरस वाले दिन। उसके बाद में चतुर्दशी वाले दिन दिन होता है उसको बोलते हैं रूप चौदस। ओके, छोटी दिवाली भी उसको बोलते हैं। और फिर मेन त्यौहार आता है इसको बोलते हैं दीपावली, दिवाली। अब देखो दिवाली से रिलेटेड कुछ बेसिक बातें हैं। दिवाली के बारे में तो आप सभी को पता है कि जो है दिए जलाए जाते हैं, पूजा की जाती है, लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है, अलग-अलग कहानियां हैं इस त्यौहार को लेकर के। लेकिन आ, हमारे दो इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी जो हैं, एक तो स्वामी दयानंद सरस्वती और दूसरा जो है भगवान महावीर, जो जैनों के चौबीसवें तीर्थंकर थे भगवान महावीर, और एक स्वामी दयानंद सरस्वती, इन दोनों का निर्वाण दिवस, मतलब इन दोनों की डेथ जो है वो कार्तिक अमावस्या को हुई थी, दीपावली वाले दिन हुई थी। तो जैनियों ने क्या किया कि भगवान महावीर की जब डेथ हुई उसके कुछ दिनों बाद में ही एक कैलेंडर शुरू किया था और जिसको बोला जाता है वीर निर्वाण संवत। और जो एक तरीके से जो बनिए होते हैं वो इसी दिन से अपने आज भी जो है वो अपने बही खाते जो हैं वो इसी कैलेंडर के आधार पर, क्योंकि इस तरीके से इनकी नववर्ष की शुरुआत जो है वो इस दिन से हुई और इसीलिए दीपावली से वो अपने बही खाते आज भी चेंज करते हैं। ओके, तो ये हमने कार्तिक अमावस्या के बाद discuss कर ली, मतलब दिवाली की। अब हमने देखा कि दो दिन आगे तक भी चलते हैं, तो पहला पक्ष खत्म हो गया महीने का, अब चलेगा दूसरा पक्ष, मतलब चलेगा कार्तिक का शुक्ल पक्ष। तो कार्तिक के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा को जो त्यौहार होता है उसको बोला जाता है गोवर्धन। तो गोवर्धन कब मनाया जाएगा? कार्तिक शुक्ल एकम को। अब देखो राजस्थान में जो नाथ द्वारा में जो है वो बड़ा, बहुत ही बड़ा अन्नकूट महोत्सव होता है और क्वेश्चन आ जाएगा कि कहाँ का अन्नकूट महोत्सव जो है वो ज़्यादा फेमस है, तो नाथ द्वारा का, और इसमें भील जनजाति जो है वो पार्टिसिपेट करती है। ये आपको बेसिक बात ध्यान में रखनी है।
अब दूसरे पक्ष की हमने देख ली प्रतिपदा, अब आएगी दूसरा दिन द्वितीया, जिसको बोलते हैं भाई दूज या फिर उसको बोलते हैं यम द्वितीया। इसमें जो है बहनें जो हैं वो भाई को अपने घर पर बुला करके जो है वो खाना खिलाती हैं, चावल खिलाती हैं और उनकी पूजा करती हैं, उनके लंबे उम्र की कामना करती है। तो इस तरीके से दीपावली जो है वो पाँच दिन का त्यौहार होता है, जिसको पंच उत्सव के नाम से जानते हैं। ये सारी बेसिक बातें जो हैं आपको पता होनी चाहिए। तो ये सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जहाँ से क्वेश्चन जो है किसी भी फैक्ट को लेकर के किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये सारी बेसिक बातें जो हैं आपकी क्लियर होनी चाहिए। तो अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, thank you.